हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज हम तैयार करेंगे ब्रेड और cheese से एकदम सिंपल सा नाश्ता जिसे बनाना बहुत आसान है, बहुत कम टाइमिंग में फटाफट से बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो Chips ले लीजिए, मैंने यहाँ पर लेज़ का Chips लिया है। फिर हाथों से इसे क्रश कर लेंगे। क्रश इतना करना है कि जो Chips के पीसेज हैं वो दिखाई देने चाहिए, मतलब मोटा-मोटा इसे क्रश करना है। Chips को क्रश कर लिया है। अब थोड़ी सी मैदा ले लीजिए और उसमें पानी डालिए, फिर इसका घोल तैयार कर लीजिए। तो हमें मैदा का एक गाढ़ा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। इसमें थोड़ा सा salt भी यूज़ कर सकते हैं, यदि आपको थोड़ा सॉल्टी पसंद है तो इसमें salt भी डाल सकते हैं। गाढ़ा घोल तैयार हो गया है। अब ले लीजिए ब्रेड। तो मैंने यहाँ पर आटा ब्रेड ली है। दो ब्रेड स्लाइस से दो चीज़ नगेट्स बनकर तैयार होंगे। अब ले लीजिए स्लाइस वाली cheese और इसके ऊपर हम इसे रख देते हैं। यदि आप क्यूब्स वाली cheese को इस्तेमाल कर रहे हैं तो ग्रेट करके डालें। अब थोड़ा सा डाल दीजिए नमक और साथ में थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हर्ब्स भी डाल सकते हैं इसके ऊपर। अब ये जो दूसरी स्लाइस है इसके ऊपर हम इसको कवर कर देंगे। अच्छे से प्रेस कर दीजिए और इसे दो पीसेस में काट लीजिए इस तरह से। तो हमारा ये तैयार है डिप करने के लिए। अब हमने जो इसमें मैदा का घोल बनाया था ना, इसमें डिप कर देंगे। चारों ओर अच्छी तरीके से इसे डिप कर देंगे, मतलब जो मैदा है वो चारों ओर इसको इस तरीके से चिपका लेंगे। अब ये जो हमने Chips के पीसेस किए हैं इसके ऊपर लपेटेंगे। तो चारों ओर अच्छी तरीके से इसे कवर कर लीजिए। फिर गरम-गरम घी में इसको shallow fry कीजिए। यहाँ पर मैंने मीडियम हाई फ्लेम रखा है। दोनों साइड से हम इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। एक साइड से सिक गया है, पलट देते हैं। और इसको सिकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, फटाफट से सिक जाता है। देखिए कितना कुरकुरा सा सिक गया है। तो अब इसे बाहर निकाल लेते हैं। एकदम बढ़िया हमारा चीज़ नगेट्स बनकर तैयार है। बहुत सिंपल सा और खाने में बहुत ही tasty. आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरीके से और बना लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर दो और डाल दिए हैं और इन्हें भी हम धीरे-धीरे कर कर सेक रहे हैं। तो है ना एकदम बढ़िया सी रेसिपी। यदि आपको नाश्ते में कुछ समझ ना आए तो आप इसको बनाकर खा सकते हैं, काफ़ी tasty लगता है। इसी तरह से हम अपने सभी nuggets बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए बढ़िया से हमारे चीज़ नगेट्स बनकर तैयार हो गए हैं। काफ़ी क्रंची, क्योंकि इसमें जो हमने Chips डाला था वो एक बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है, एकदम कुरकुरा। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। मैं आपको इसे खोल करके दिखाती हूँ कि अंदर से कैसे लगते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया हमारे चीज़ी नगेट्स बनकर तैयार हो गए हैं। फ्रेंड्स, आप इन चीज़ नगेट्स को सॉस के साथ खा सकते हैं, हरे धने की चटनी के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। यदि रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह नई रेसिपी में आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए thank you, bye bye.